तेजस्वी यादव की रैली का ये हुजूम देखिए, जन सैलाब देखिए, जिसमें लोग जो है इस रैली में भीड़ उमड़ी पड़ी है, लोगों का जन सैलाब दिखता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन टीवी अखबार आपको ये खबरें जो है नहीं दिखाएगा, क्योंकि उनको जो है भाजपा की रैलियों को दिखाने में मजा आता है, भाजपा के बारे में बोलने में मजा आता है, जहां पे खाली कुर्सियों को भी ये दिखाया जाता है कि लोग बहुत उमड़े पड़े हैं, लेकिन जो असली जन सैलाब है, जो असली लोग हैं, वो तेजस्वी यादव की रैली में आए हुए हैं। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जहां पे गांधी मैदान में आप ये हुजूम देख पा रहे होंगे, आपको विजुअल्स हम दिखा देते हैं जहां पर जन सैलाब उमड़ा पड़ा है, लोग आए हुए हैं जगह-जगह से, क्योंकि वो तेजस्वी यादव, राहुल गांधी और इन सबके समर्थन में आए हुए हैं कि अब हमें शायद भाजपा सरकार नहीं चाहिए, क्योंकि अब उन्हें राहुल गांधी, CONGRESS की सरकार चाहिए। 2024 के जो चुनाव है वो बेहद ही नजदीक है और उसके बाद भाजपा सरकार जो है एकदम चुनावी तैयारी में लगी हुई है। कोई भी विपक्ष का नेता अगर उनके बारे में कुछ भी बोलता है, कुछ भी उनके ऊपर एकदम हल्ला बोल देते हैं, तो उनके घर ईडी सीबीआई भेज दी जाती है। अगर हमको आपको हाल ही की रिपोर्ट बताएं तो पहले हमने आपको जो सत्यपाल मलिक की वीडियो जो चीजें बताई थी, किस तरीके से सत्यपाल मलिक ने सीधा जो है भाजपा सरकार पर वार कर दिया था और किसानों के समर्थन में बात बोल दी थी, तो उनके घर भी ईडी सीबीआई भेज दी गई थी। और उसके बाद सीधे तौर पर सत्यपाल मलिक ने यह बोला था कि मैं डरने वाला नहीं हूं, मैं खुल के ही बोलूंगा। और उसके बाद अगर आपको चीजें बताई जाए, जैसे बिहार में तेजस्वी यादव की सरकार गिराने में भी भाजपा का हाथ है, और उसके बाद अगर झारखंड की बात करी जाए तो हेमंत सोरेन को जेल की सलाखों के पीछे भी, जेल की सलाखों के पीछे भेजने में भी भाजपा सरकार का ही हाथ है। भाजपा सरकार अपनी सत्ता बरकरार रखने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है, कुछ भी कर सकती है। उसके बाद सत्यपाल मलिक ने जो चीजें बोली थी, हम आपको बता देते हैं कि राम मंदिर को भी अगर तुड़वाना पड़े तो भाजपा भी इस हद तक जा सकती है, अगर उसको अपना फायदा हो रहा हो। और अगर किसी अपने ही नेता को जेल भिजवाना पड़े, उसमें अगर उसको अपना फायदा हो रहा है तो भाजपा सरकार ये भी कर सकती है। और उसके बाद जहां पे वो अपना एजेंडा सेट करने में लगे, वहीं दूसरी तरफ विपक्षी नेता भी अपनी रैलियां निकाल रहे हैं, जनता के बीच उतर चुके हैं, जमीनी तौर पर काम कर रहे हैं। और इसमें जो सभी नेता हैं, जिस तरीके से राहुल गांधी जनता के बीच में उतर चुके हैं, आकाश आनंद, राहुल गांधी, AKHILESH YADAV, चंद्रशेखर आजाद, ये सब जो है एक ही मंच पे आ चुके हैं और एक साथ जो है जनता के बीच उतर चुके हैं। लगातार रैलियां निकाली जा रही हैं। जिस तरीके से जो राहुल गांधी की जो दूसरी यात्रा है, भारत जोड़ो न्याय यात्रा, लग रहा है कहीं ना कहीं ये सफल होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि लोग जो है अब CONGRESS पार्टी के समर्थन में आते हुए दिख रहे हैं। जिस तरीके से जो जनता है उसको समझ आ गया कि अब उसे मंदिर या मस्जिद या किसी भी धर्म के एजेंडे पे आप नहीं फंसा सकते हैं। अब जनता को रोजगार चाहिए, अपने हित में काम करना जो चीजें करी जाती है, रोजगार चाहिए। जिस तरीके से तेजस्वी यादव जो हैं उन्होंने साबित कर दिया कि किस तरीके से रोजगार दिया जाता है। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो जो भाजपा सरकार 2 करोड़ नौकरी की बात करती है, वो लगता है कहीं ना कहीं जो जुमलेबाजी है उसकी फेल हो चुकी है। और लगातार जो है वो जुमला देती जा रही है जनता को। उसके बाद अब जनता जो है समझ चुकी 10 साल में हमारे लिए भाजपा सरकार ने कुछ नहीं किया है। अब जो है लगता है सत्ता पलटने की बारी आ चुकी है, क्योंकि 2024 के चुनाव जो है बेहद ही नजदीक बताए जा रहे हैं और जिस तरीके से रैली में जो तेजस्वी यादव की जो रैली है गांधी मैदान में जो हुई थी, उसमें नजर आ रहा है कि सीधे तौर पर जो सरकार है, जो जनता है, वो अब जो है बदलाव चाह रही है। इस पे the wire लिखता है, पटना बिहार राजनीतिक ताकत मापने का पैमाना कहे जाने वाले पटना के गांधी मैदान में रविवार को आयोजित एक मेगा रैली में अच्छी खासी भीड़ उमड़ी। महागठबंधन या महागठबंधन जिसमें राष्ट्रीय जनता दल, राजद, CONGRESS, सीपीआई, एमएलए, लिबरेशन और अन्य वामपंथी दल शामिल हैं। विपक्ष के नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के हर वाक्य पर भीड़ चिल्लाती रही और तालियां बजाती रही। यादव ने उप प्रमुख के रूप में अपने छोटे कार्यकाल के दौरान युवाओं को रोजगार मुहैया कराने का श्रेय लिया और कहा कि वे युवाओं के बीच बेरोजगारी का मुद्दा उठाते रहेंगे। उन्होंने ये भी स्पष्ट किया कि भाजपा उनकी मुख्य राजनीतिक प्रतिद्वंदी है। तो लगातार इसमें चीजें आपको देखने को मिल रही है किस तरीके से जो हुजूम जमा हुआ था तेजस्वी यादव की रैली में और लगातार जो लोग जो है तालियां बजा रहे थे, जिस तरीके से सीधे तौर पर देखा जा रहा है जो जुमलेबाजी भाजपा सरकार करती है, जो जुमलेबाजी जो धर्म का एजेंडा लेके भाजपा चलती है, अब जो है जनता उसमें दोबारा फंसने वाली नहीं है, क्योंकि जनता ने ये डिसाइड कर लिया कहीं ना कहीं कि अब उन्हें शायद सत्ता परिवर्तन चाहिए, क्योंकि जो चुनावी तैयारी में लगातार जो है भाजपा सरकार भी लगी हुई, वही दूसरी तौर पर अगर विपक्ष के नेता देखा जाए AKHILESH YADAV, तेजस्वी यादव, आकाश आनंद, सभी जो है जनता के बीच उतर चुके हैं और जनता के पक्ष में जो चीजें कर रहे हैं, जनता के लिए जो चीजें कर रहे हैं, वो जाहिर तौर पर देखी जा सकती हैं। आप ये हुजूम में ही देख लीजिए किस तरीके से जनता जो है, जो तेजस्वी यादव, AKHILESH YADAV, राहुल गांधी, इन सबका साथ देते हुए नजर आ रही है। इस पे AKHILESH YADAV लिखते हैं, किसने सोचा था कि भाजपा के ऐसे दिन भी आएंगे कि कुछ उम्मीदवार टिकट मिलने से पहले कुछ और काम को ज्यादा जरूरी बताने का बहाना करके दावेदारी छोड़ देंगे। कोई खेल को राजनीति से अधिक गंभीर मानकर बाहर जाने की बात करेगा, कोई पर्यावरण के बहाने पतझड़ी भाजपा से बाहर निकलने के लिए प्रार्थना पत्र लिखेगा, कोई टिकट करने पर संन्यास लेने का ऐलान कर देगा, कोई टिकट मिलने के बाद भी दूर से ही सोशल मीडिया पर अपने व्यक्तिगत कारणों से टिकट को ठुकरा देगा। भाजपा एक दल के रूप में इतनी कमजोर कभी नहीं थी, अब तो जनता के अलावा भाजपा वाले भी खुद ही कह रहे हैं कि नहीं चाहिए भाजपा, क्योंकि जनता ने अब शायद मन बना लिया है कि इस बार उन्हें भाजपा नहीं चाहिए, क्योंकि 10 सालों में जो भी काम अगर देखे जा सकते हैं, क्योंकि जनता सीधे तौर पर यह कह रही है कि हमने पहली बार मौका दिया, दूसरी बार मौका दिया, लेकिन तीसरी बार अब जो है हम भाजपा के जुमलेबाजी में नहीं फंसने वाले हैं। अब शायद सत्ता परिवर्तन का समय आ गया है। उसकी वजह से प्रज्ञा मिश्रा लिखते हैं कि पटना के गांधी मैदान में तेजस्वी यादव ने ऐतिहासिक रैली की। इतनी बड़ी रैली के बाद भी किसी के चप्पल खोने तक की भी खबर नहीं आई। तेजस्वी MODI के 400 के सपने में पूर्ण विराम लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस पर राहुल गांधी लिखते हैं कि आज पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान ने एक बार फिर देश का नाम बड़ा संदेश भेजा है। INDIA मतलब किसानों की समृद्धि, INDIA मतलब युवाओं का रोजगार, INDIA मतलब महिलाओं का अधिकार, INDIA मतलब मजदूरों की ताकत, INDIA मतलब जन जन की हिस्सेदारी।
INDIA मोहब्बत का अल्फाज है, INDIA गरीबों की आवाज़ है। देश की RAJNITI के नर्व सेंटर बिहार से निकला तूफान बता रहा है कि अगली सरकार INDIA की ही बनने जा रही है। इसमें जो आपको पूरा जन सैलाब उमड़ा हुआ देखा होगा कि किस तरीके से अब जो है लग रहा है कि शायद जो है 2024 के जो ये चुनाव होने वाले हैं इसमें INDIA का INDIA की सरकार बनने जा रही है और एनडीए का पत्ता साफ होते हुए नजर आ रहा है। तो जिस तरीके से पूरी जो रैली है इसके बाद जो जनता है उन्होंने मन बना लिया कि शायद वो सत्ता परिवर्तन चाह रहे हैं। तो इस पे आपकी क्या राय है कि किस तरीके से जो पूरा जन सैलाब उमड़ा था, क्योंकि अब जो है जो ये जो पूरी खबर है टीवी मीडिया कभी नहीं दिखाएगा, क्योंकि वो जो है भाजपा के समर्थन में उतरा हुआ है, भाजपा के लिए काम कर रहा है और भाजपा की जो खाली कुर्सियां होती है उसको भी इस तरीके से दिखाते हैं कि, कि जो जनता जो है वो अभी भी भाजपा के समर्थन में है। लेकिन जो असली खबर है जो तेजस्वी यादव की रैली में दिखाई जा रही है, तेजस्वी यादव की रैली में जो लोग दिख रहे हैं उसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरीके से लोग जो है अब INDIA के समर्थन में उतर चुके हैं और INDIA की ही सरकार बनाना चाह रहे हैं। तो इस पूरी जो खबर है इस पे आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। धन्यवाद।